नमस्कार दोस्तो सिविल इंजिनेरिंग सपोर्ट के एक बहुत ही महात्पन विडियो में आपका श्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त इंजीनियर अभिश्वीक सिंग दोस्तो आज मैं आपके लिए एक MODULARE KITCHN का डिजान लाया हूँ कि अखिरकार MODULARE KITCHN आप बनवाना चाहते हैं तो किस तरीके से बनवाना है या फिर किस तरीके साथ कम खड़ते में MODULARE KITCHN त्यार करवा सकते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको देखना होगा कि MODULARE KITCHN में SLAP की आवसकता नहीं परती है slab कहने के मतलब कि धलाई वाला slab की आओ सकता नहीं पड़ती है तो इसको किस तरीके से बनाए जाता है पहले दोस्तो जब आपके घर में furniture का काम लगेगा दोस्तो तो इसका जो है वो slab तब बनाया जाएगा और उसके बाद में चुकि हम furniture तो काम नहीं चला सकते हैं उसके बाद उसके उपर दोस्तो ग्रेनाइट आप इंस्टॉल बिल्कुल करवा सकते हैं तो इस तरीके से मोडलर के जिएन आप त्यार करवा सकते हैं लेकिन दोस्तो आपको बिल्कुल भी गल्दी नहीं करनी है चुकि दोस्तो आप देख सकते हैं यहां पर भले slab नहीं है लेकिन दोस्तो इतने भी पानी वगरा का जो connection है आप देख सकते हैं यहां पर sink लगाया जानी के जगाया तो design पहले स्तियार रहा है ठीक है यहां पर plastic से पहले इस तरीके का जो plumbing वगरा काम है वो असानी से करवा सकते हैं देख सकते हैं दोस्तो यहां पर point भी दिया जा चुका है और जब आपके घर में चुकि अभी tiles लगने का काम है हाँ चल रहा है जैसे हैं दोस्तो tiles लग जाएगा उसके बाद जब furniture वाले आएंगे तो वो दोस्तो क्या कर सकते हैं कि इस तरीके से जो है वो slab देखर करके आपका modular kitchen को त्यार कर सकते हैं जो भी points आई हैं दोस्तो सब आपको जो है वो इस तरीके से as per drawing बनवा लेना चाहिए और उसके साथ ही दोस्तो आप कोशिस कीजिए कि जो extra समान है दोस्तो उसको kitchen के बगल में इस तरीके साब adjust कर सकते हैं kitchen का जो storage है वो कुछ इस तरीके से जितने भी कम जगा दोस्तो बचा हुआ हो इसमें इसको adjust बिलकुल किया जा सकता है तो कुछ इस तरीके से आप अपने लिए modular kitchen बिल्कुल तयार करवा सकते हैं दोस्तो आज कर kitchen में ceiling light बगारा का चलन काफी बढ़ा हुआ है तो इसलिए आप जब छटकी ड़ाई हो तो इस तरीके से व्यवस्ता बिल्कुल ले करके चलना आप्शन ले करके चलना है चुकि दोस्तो यहां पर kitchen chimney install करवाना है फिर भी दोस्तो एक जोस्ट फैन के लिए जगा वहां पर दिया गया है ठिरकी है बिल्कुल well ventilated दोस्तो यह kitchen होने वाला है तो फिर मिलते हैं नमस्कार